इस्टोन का प्रॉबलम जो 11 इस्टोन थे उनके कीडिनी के उपरी भाग पे पिसाप नली पे जहां एक तरफ छे इस्टोन और एक तरफ पाँच इस्टोन थे और आज जानते हैं उन्ही के माध्यम से और उन्ही के जुबानी कि उन्होंने किस तरह से उप्योग किया कैसा तो सर आपको यह इस्टोन की प्राब्लम कब से थी इस्टोन के प्राब्लम तो पहले से था सब यादा दर दना हुआ अपरेल के माह में तो मैं हस्पीटल रायगर गया था तो वहां इलाज उलाज करवाया वहां सौन पराविये तो बताए कि आज के दोनों साइट में लेट किद्नी और राइट किद्नी में स्टोन है ना अनि लेट कर दिनी में और इसमें ना राइट किद्नी में पाच इस्टोन बता रहे हैं उसमें से सबसे बड़ा इस्टोन है और वहां दर्द इंजेक्शन लगाए और दर्द और कम हुआ कि वहां से मैं आया घर अपना सारंगड तो चलो एक बात प्रस आयरुएद में त्राइक कर लिया जाए का है कि मैं थ्वाई टाक्टर के पास दिया तो थ्वाई टाक्टर सर्ने मेरे कोई वाला दवाई दिये था है यह दोना दवाई देखे मेरा फोनोगरा की रेपोर्ट व खतम हो रहा है मेरे विश्वास ने और चलो लेकिन इतना महंगा में लिया हूं करके मैं इसका यूज किया है कि टर्ल कि यह इसके बाद पूश्वास के लिए ना आपने अस्पीटल गया और वहां में कर रहा है कि यह मैं राधा कृष्णा अस्पीटल गया और अब श्रम बता रहा है तब मेरे को अच्छा लगा पर विश्वास नहीं हुए इतना है इतना है तो ब्रींद में था ग्रूप में था इस्टोन पैसे इतने जल्दी खतम हो गयते हैं फिर मैं खराएगा खालोग पेट लिएतर के पास सोनोग्राफी कराने के या वहां सिटी स्केन करवा तो वहां भी रिपोर्ट में वहीं बताया कि लेक्ट किस्टोन है तो इस पर मुझे विश्वास और आक में तुरंद फिर और एक सिट करें तर इसको यह दुनों को एक डब और एक डब बकियां हूं और तब से आज तक मुझे अभी दर्दवर्द का पता नहीं चला रहा ह लोगों को क्या संदेश देना चाहेंगे नहीं मैं तो संदेश देना चाहता हूं सरे जो इसके यह स्वारा जो है मुझे बहुत अच्छा सुट किया है पर आप लोग भी इसता उप्योग करें वड़ियां है जी बिल्कुल यह सभी साथ ही आप देख पाए कि हमारे सर ने जिस तरह से इसका उप्योग किया और आज पूरी तरह से इस्टोन की प्राब्लम से क्योर हो चुके हैं रियल में अम्रित है और लोगों की जवरत की है इसको लगातार उन्होंने डेड़ महना उप्योग किया था और डेड़ महना के बाद में उनको भरोसा भी नहीं हुआ तक मेरे स्टोन समापत हो जाएगा और उन्होंने सारंगड के राधा कृष्ण हास्पिटल में जाकर अ इनको भरोसा नहीं हुआ स्वास्ता के बारे में बात है एक बार चेक करा लिया जाए तो सरको बताया कि पूरी तरह से आपके सरीर में किसी प्रकार का कोई अस्विधा नहीं है खेड़ी ने एकदम स्वस्त हैं मजबूत हैं आप काम कर सकते हो केवल एक छोटा सा इस्टोन आपको दिखा रहा है तब सरको और भरोसा वार विश्वास वार फिर दोबारा उन्होंने इस प्रोड़क्ट को एक डबा हमारे डाक्टर अतुल थोईट सारंगड ब्या-एमस के माध्यम से पुना एक डबा लिया और आज वो बहत्तरीन तरीके सवस्ता और अच्छे हैं तो धन्यवाद दोस्तों सभी साथियों को नमसकार इसका उप्योग करें इसलेपेस वेलनेस का और अपने लोग करें है